सत्गुरु नानक पर गटेया मिटि तुंद जग चानन हुआ सूप्रभाद प्यारे बच्चो आप सभी को केंटरबरी परिवार की तरफ से गुरु नानक देवची के पावन जनन दिवस की हारते शुप कामनाई बच्चो गुरु नानक देवची सिखों के पहले गुरु थे उनका प्रकाश 1469 इस्वी में तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था तलवंडी अप ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है जो की पाकिस्तान के लाहोर जिले में है धार्मिक कटर्ता के वातावरन में गुरु नानक देवची ने धरम को उदार्ता की एक नई परिभाशा दी अपने सिधानतों के द्वारा उन्होंने लोगों को सत्ते और प्रेम का पाठ पड़ाया जगा जगा घुमकर उन्होंने ततकाली अंध विश्वासों और पाखंडों का चमकर विरोध किया गुरु नानक देवची हिंदू मुस्लिम एक्ता के भारी समर्थक थे धार्मिक सद्भामना की स्थापना के लिए उन्होंने अनेक तीरत यात्राय की और सभी धर्मों के लोगों को अपना शिश्य बनाया उन्होंने हिंदू धर्म और इसलाम धर्म दोनों ही धर्मों की सर्वोत्तम शिक्षाओं को मिश्रित करके एक नए दरम की स्थापना की जो की अब सिख धरम के नाम से जाना जाता है इसके पश्चार नानक ची करतारपूर में बस गए और वही रहकर लोगों को उपदेश दिया उनकी वाणी आज भी गुरु गरंद साहिव ची में संग रही थे जो की सिखो का एक पवित्र गरंद है तो बच्चों आप सभी को एक बार फिर से गुरु नानक तेव ची के जनम दिवस की हाथ एक शुपकाम नाएं